Hello my dear students, welcome to the session. बेटा हम CSIR-NET का पेपर डिस्कस कर रहे हैं। दो सेशन आप लोगों को पहले दिए जा चुके हैं, आज थर्ड सेशन है। पिछले दोनों सेशंस में हमने रियल एनालिसिस, लीनियर अलजेब्रा और ग्रुप थ्योरी के क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। आज रियल का एक क्वेश्चन है, प्रोबेबिलिटी स्टैट्स के। हाँ जी, बच्चे भी कह रहे थे जो स्टूडेंट्स हैं कि सर प्रॉब्लम स्टैट्स का पार्ट भी डिस्कस कर लीजिए। एक्चुअल में आपने भी नोटिस किया होगा स्टैटिस्टिक्स कहीं भी ठीक से नहीं मिलता है बच्चों को, स्पेशली नेट के लिए। सिलेबस बहुत ज़्यादा वास्ट है, मान गया, बट स्टिल। तो आज स्टैट्स के कुछ क्वेश्चन हैं, अगले वीडियो में भी स्टैट्स के क्वेश्चन मिलेंगे आपको और ग्रुप थ्योरी के क्वेश्चन है आज। तो रियल है, स्टैट्स के क्वेश्चन है और ग्रुप थ्योरी के क्वेश्चन। आइए शुरू करते हैं। यस, पहला question, first question is from uniform continuity. Which one of the following, which one of the following mean single correct question है। इसमें से खाली आपको चेक करना है कि कौन से वाला फंक्शन यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूस होगा। देखिए ओपन इंटरवल है, जितना आपने पहले का पढ़ा हुआ है। एक थ्योरम होता है जिसको कहते हैं यूनिफॉर्म कॉन्टिन्यूटी थ्योरम। वो क्या कहते हैं, अगर कोई फंक्शन कॉन्टिन्यूस है क्लोज्ड इंटरवल पे, ए बी पे, ए बी पे, तो फिर वहाँ वो यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूस हो जाए। हाँ सही सुना आपने, यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। बट ये यहाँ क्यों बता रहे हैं सर, ये तो ओपन इंटरवल है। कोई बात नहीं, ओपन इंटरवल के लिए देख लीजिए। तो अगर आपको ओपन इंटरवल के ऊपर यूनिफॉर्म कॉन्टिन्यूटी स्टैब्लिश करना है तो उसके लिए क्या है भाई रिजल्ट, उसके लिए ये रिजल्ट है कि सबसे पहले जो फंक्शन आपने लिया है वो कॉन्टिन्यूस होना चाहिए ओपन इंटरवल ए बी पे, और इसका लिमिट एग्जिस्ट करना चाहिए ए पे और बी पे। Limit x approaches a f x, साथ साथ limit x approaches b f x, जो बहुत ज़्यादा टेक्निकल है। मैथमेटिशियन को तो लॉजिकल और टेक्निकल दोनों होना ही चाहिए। देखो भाई, ये इंटरवल ए बी है तो ए में पॉजिटिव साइड से लिमिट लगेगा यानी ए प्लस, और बी में नेगेटिव साइड से बी माइनस, तो ये दोनों एग्जिस्ट करना चाहिए। अगर इतना है आपके पास, इतना है, दिस मच अगर आपके पास है, तो फंक्शन यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूस हो जाएगा ओपन इंटरवल पे। F is uniformly continuous on open interval. तो बड़ा आसान है। हाँ जी, years after years after years, exam after exams, uniform continuity के ऐसे ही क्वेश्चन आए हैं। आपको सिंपली लिमिट चेक करना है। कॉन्टिन्यूस तो सारे हैं ही, ओपन गिवन इंटरवल पे सारे फंक्शंस कॉन्टिन्यूस हैं। देखो भाई, वन बाय एक्स को जीरो पे प्रॉब्लम है, इसको भी जीरो पे प्रॉब्लम अगर है तो इसको भी जीरो पे, इसको भी जीरो पे, और जीरो तो उसका पार्ट ही नहीं है, कमाल हो गया। तो ये सारे फंक्शंस इस ओपन इंटरवल पे कॉन्टिन्यूस तो पक्का है। अगर आपको यूनिफॉर्म कॉन्टिन्यूटी एस्टेब्लिश करना है तो अब आपको लिमिट देखना पड़ेगा। बेटा पहला फंक्शन है sine one by x, sine one by x का लिमिट जीरो पे एग्जिस्ट नहीं करता, ना लेफ्ट हैंड ना राइट हैंड नहीं करता, आपको भी पता है। तो इसमें कुछ भी कर लीजिए, लिमिट तो एग्जिस्ट करेगा नहीं, तो ये यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूस नहीं हो पाएगा, तो ये वाला गलत है। दूसरा, तीसरा, चौथा, देखिए राइट आंसर सेकंड है, but just wait for a second, बाकी भी एग्जामिन कर लेते हैं, बच्चों वाली चीज़ें। सेकंड वाला देखो पहले, हमें सिर्फ लिमिट चेक करना है बिकॉज कॉन्टिन्यूटी तो स्टैब्लिश्ड। लिमिट देखेंगे, वन पे देखोगे जीरो पे देखोगे? अरे जीरो पे देखोगे ना, जीरो पे तो प्रॉब्लम लग रही, लग रही है आपको। हाँ जी, what is limit x tends to zero plus e raise to power में minus one by x square. अब बच्चा कहेगा सर ये क्यों नहीं लिया आपने? देखिए मैंने अभी थोड़ी देर पहले समझाया था, जीरो और वन के बीच के बीच में है, मतलब हम जीरो का अप्रोच करेंगे पॉजिटिव साइड से राइट हैंड साइड से, राइट हैंड लिमिट लो ना खाली। आओ जरा ये कराते हैं आपको, ये क्या आएगा जरा ध्यान से देखिए, बहुत आराम से मज़ेदार तरीके से आपको सॉल्यूशन करा दिया जाएगा। ये ग्राफ है वन बाय एक्स स्क्वायर का, और मेरे प्यारे प्यारे बेटा ये ग्राफ है ई पावर एक्स का। हाँ जी सर बिल्कुल है। तो मेरे प्यारे प्यारे राज दुलारे बेटा जरा यहाँ आइए। अगर एक्स जीरो को पॉजिटिव साइड से यानी इधर से अप्रोच कर रहे हैं जीरो को, तो वन बाय एक्स स्क्वायर का ग्राफ कहाँ जा रहा है? इन्फिनिटी। अच्छा जी, अगर one by x square infinity तो minus one by x square किधर? माइनस इन्फिनिटी। बहुत बढ़िया। तो एक्सपोनेंशियल किधर? अरे अगर कोई चीज़ माइनस इन्फिनिटी यानी इधर आ रही है तो उसका एक्सपोनेंशियल तो जीरो आएगा ना। थैंक यू वेरी मच। तो आपको समझ में आ गया इसका लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है। तो right now all of you आगे चेक करने की हालाँकि ज़रूरत नहीं है, बट क्वेश्चन इतना शानदार है कि छोड़ा नहीं जा रहा है। सेकंड वाले में लिमिट एग्जिस्ट कर रहा है, सेकंड वाला हंड्रेड परसेंट यूनिफॉर्मली कॉन्टिन्यूस आएगा ही आएगा। अब इस केस में बिकॉज सिंगल करेक्ट था, आपको तीसरा और चौथा चेक करने की जरूरत नहीं है। फिर भी एक एग्जाम्पल के तौर पे दिखा देते हैं आपको कि थर्ड एंड फोर्थ क्यों नहीं हो पाएगा। आई होप ये आर्ग्यूमेंट आपको क्लियर हो गया। देखिए, हाँ जी, what is limit x tends to zero plus में e raise to power x along with cos one by x. देखो मेरे प्यारे प्यारे बेटा, as x tends to zero this goes to one, but इसका तो लिमिट ही नहीं एग्जिस्ट करता ना। तो आप बताइए टोटल का लिमिट कहाँ से एग्जिस्ट करा देंगे आप? बिल्कुल भी नहीं करा पाएँगे। तो इसमें भी प्रॉब्लम है। आई थिंक थर्ड वाला जो है इसमें परेशानी है, और लास्ट वाले में भी आप देख सकते हैं जब आप लिमिट लगाएँगे as x tends to zero cos x tends to one, ये तो वन हो गया और वो again does not exist because वहाँ वन बाई एक्स जैसी चीज़ आ रही है, तो ये एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो इसमें पहले वाले का लिमिट, तीसरे का लिमिट, चौथे का लिमिट ही नहीं एग्जिस्ट कर रहा है जीरो पे, तो भैया सेकंड ही करेक्ट है। तो आपको अ-, अच्छे से जस्टिफाई करके बता दिया। ये क्वेश्चन बहुत आसान था, जिसने बहुत ज़्यादा डीप डेप्थ में जाके नहीं पढ़ा है रियल एनालिसिस, बट ये रिजल्ट पता है अपने आप आराम से फोर, अ, अ, एग्जाम का क्वेश्चन बहुत आराम से आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, बहुत आराम से। चलिए नेक्स्ट। हाँ जी, प्रोबेबिलिटी एंड स्टैट्स के लिए आपको बोला गया था, ज़रा ध्यान दीजिए। If f x is a P D F on the real line, Then which of the following is not not not. अब जिन्होंने पीडीएफ और सीडीएफ पढ़ा है, भाई सिंपल सी प्रॉपर्टीज होती हैं। अगर एफ को पीडीएफ बोलना है, एक तो नॉन नेगेटिव होना चाहिए सभी पॉइंट्स पे और टोटल वन होना चाहिए। अगर आप डिस्क्रीट में डील कर रहे हो तो समेशन वन होना चाहिए, अगर आप कॉन्टिन्यूस में डील कर रहे हो तो इंटीग्रल वन होना चाहिए। That's fine, that's fine. अब जरा देखिए इसमें क्या है, इसमें चक्कर क्या है, बच्चे ना ये ऐसा क्वेश्चन देख के रिजल्ट याद करने की कोशिश करते हैं कि क्या ऐसा कोई रिजल्ट है कि एफ एक्स पीडीएफ है तो इसमें से क्या होगा क्या नहीं होगा। देखो भाई एग्जाम का क्वेश्चन, एग्जाम का क्वेश्चन थोड़ा, थोड़ा सा कॉन्शियसली अगर आप करेंगे आपको अपने आप ही सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। कोई एक पीडीएफ लेके कर लीजिए ना, सिंपलेस्ट पॉसिबल। जैसे एग्जांपल के लिए ये क्वेश्चन, इसमें एफ एक्स को एक बहुत सिंपल पीडीएफ लो, अपने आप ही ये वैल्यूज आपके सामने ओपन हो जाएंगी, क्या वैलिड होगा क्या नहीं होगा। कोई भी बच्चा Normal Distribution का पीडीएफ, अरे उसका पीडीएफ तो बहुत भयानक क्यों ले रहे हैं आप। यूनिफॉर्म का पीडीएफ ले सकते हैं, लेकिन वो तो कांस्टेंट होता है, तो चेंजेस का तो कुछ मतलब नहीं है ज़्यादा। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ। एक्सपोनेंशियल ले लीजिए, सबसे सिंपल है एक्सपोनेंशियल। देखो ज़रा, चूज, let me choose, मैं तो एग्जाम ही नहीं कर रहा हूँ, सिंगल करेक्ट बोला उन्होंने। Choose fx to be the PDF of exponential with mean 1. So this is e raised to power minus x where x is positive. आप मानते हैं ये, अ, वैलिड पीडीएफ है तो fx को यही ले लीजिए। अब बच्चा बच्चा एग्जामिन कर सकता है। मैं पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा सारे एग्जामिन करके बता देता हूँ। सिंगल करेक्ट है, पिछली बार की तरह अगर चौथे से चौथे तक जाने से पहले ही आपके हाथ सही चीज़ लग गई तो आगे आपको टाइम नहीं खराब करना। स्टिल देख लीजिए, देख लीजिए। हाँ जी, ज़रा ये बताइए what will be f x plus one, क्या ये वैलिड पीडीएफ होगा? अभी चेक कर लेते हैं। तो this is my e raise to power minus of x plus one. हाँ जी, ये पीडीएफ डिफाइंड है जब जब ये जो अंदर क्वांटिटी एक्स लिखी गई है पॉजिटिव है। तो बेटा ये कब डिफाइंड होगा? जब अंदर क्वांटिटी जो लिखी गई है वो पॉजिटिव होना चाहिए। So this is valid for x plus one greater than zero, यानी x is greater than minus one. Just wait for a second. अब भाई है ये एक्सपोनेंशियल हमेशा पॉजिटिव तो रहेगा ही रहेगा। टोटल वन चेक कर लीजिए, अगर दोनों चीज़ें आ गई तो ये भी वैलिड पीडीएफ है। Let me check total one है या नहीं। तो माइनस वन से लेकर के अपर लिमिट इन्फिनिटी है ऑफ this. हाँ जी मेरे प्यारे प्यारे बेटा, माइनस वन से infinity e raise to power minus x minus one d x. हाँ जी, इसमें से e raise to power minus one बाहर निकाल दिया। और जिस भी बच्चे ने बीटा गामा इंटीग्रल पढ़ा है ठीक से, या एक्सपोनेंशियल वाला भी पढ़ा है, उसको पता है, बच्चा बच्चा जानता है अगर पढ़ा है तो बेटा ये, ये, ये zero to infinity e raise to power minus lambda x d x, अगर लैम्डा पॉजिटिव है तो इसका आंसर वन बाय लैम्डा आता है। That you know, that you know. Limit होनी चाहिए जीरो से इन्फिनिटी, जीरो से इन्फिनिटी। ये लिमिट है माइनस वन से इन्फिनिटी, तो ब्रेक कर दो, आराम से ब्रेक कर सकते हैं। आइए जरा, this can be written as e power minus one और अंदर क्या बचेगा मेरे बेटा, माइनस वन से zero e power minus x plus zero से infinity e raise to power minus x d x. अब मैं आपको सारा करके बता रहा हूँ, जरा साथ आइए आप सभी लोग, सॉरी।
हाँ जी, दिस क्वांटिटी, ये this is e raise to power में माइनस वन और अंदर क्या आएगा मेरे बेटा, e raise to power minus x minus one, x का लिमिट है माइनस वन टू जीरो, और ये मैंने आपको अभी अभी बताया था, अभी अभी बताया था, ठीक है जी। सो ये बन गया बच्चे e raise to power minus one into minus one है यहाँ पे, e raise to power zero one हो गया, माइनस ये ई हो गया। चेक कर सकते हैं आप सभी लोग, चेक कर सकते हैं। सो बेटा ये बन गया e raise to power minus one minus one plus e plus one, so that is e power minus one along with e, that is one. अब देखिए, देखिए आपने अपने हाथों से वेरीफाई कर लिया कि अगर f x P D F है तो इस केस में एफ एक्स प्लस वन भी पी डी एफ प्रूव हो रहा है, तो पहले वाला गलत नहीं हो सकता, because अगर गलत होता तो इसमें नहीं आना चाहिए था, अब आ रहा है तो टेंशन की क्या बात है। आइए सर ध्यान दीजिए, एफ ये आपका नॉन नेगेटिव भी है और आपका टोटल वन आ रहा है, तो बेटा ये रॉन्ग नहीं हो पाएगा, उसने नॉट पूछा है, रॉन्ग नहीं हो पाएगा, चलो छोड़ दो इसको। अब ट्राई करते हैं दूसरे वाला। ये मेथड आपको समझ में आ गया होगा, आपको सिर्फ दो चीज़ें चेक करनी होती है, non negative and total one, दोनों चीज़ें यहाँ आ रही हैं, तो ये तो वैलिड पीडीएफ हो रहा है। अब ज़रा दूसरे वाले को चेक करते हैं, f of two x. Yes, what is f of two x? F of two x will be e raise to power में minus two x, and this is valid. अंदर वाला जब पॉजिटिव हो, यानी ये जो आपका टू एक्स लिखा है आपने वो पॉजिटिव होना चाहिए, तो this is for two x positive, that is for x positive. देखो भाई ये पॉजिटिव तो है, ई पावर में है तो पॉजिटिव हो गया, लेकिन इसका टोटल वन नहीं आ पाएगा, बिकॉज टोटल में लिमिट आपका zero to infinity e raise to power minus two x. देख लीजिए, देख लीजिए, कोई बात नहीं, ये वन आना चाहिए ना, तो this is zero to infinity e raise to power minus two x d, जो फॉर्मूला भी बताया गया था आपको उस हिसाब से one by two and this is not one. हाँ जी, तो ये पक्का रहा कि अगर एफ पी डी एफ है आपका तो f of two x need not be a P D F. Example आपके सामने, आप कहेंगे सर कोई और एग्जाम्पल लेते तो नहीं आता। देखो बेटा क्वेश्चन के हिसाब से उसने, उसने बोला है, बोला है कि कौन से वाला जरूर, जरूरी नहीं है पीडीएफ होना। अगर ये पीडीएफ होता तो इस केस में भी प्रूव हो जाना चाहिए था। अब जब जो इस केस में डिस्प्रूव हो रहा है तो अटक गया ना मामला, अब उसको प्रूफ तो नहीं कह सकते। फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट नहीं है, या कुछ बच्चों ने अलग पीडीएफ लिया उसमें प्रूव हो रहा है, कुछ ने ये वाला पीडीएफ लिया प्रूव नहीं हो रहा, तो डिस्प्रूव ही हुआ ना बेटा, वो प्रूफ थोड़ी ना हुआ, गया ही। तो यही आपका सेकंड वाला पार्ट करेक्ट है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था, बहुत अच्छा। हाँ जी, जिस बच्चे से इस तरह के क्वेश्चन नहीं हो रहे हैं उसको थोड़ा अपने आप को पॉलिश करने की ज़रूरत है। बहुत सिंपल, बहुत सोबर क्वेश्चन है। पहले वाला एग्जामिन हो गया, दूसरे वाला एग्जामिन हो गया, ऐसे ही आप थर्ड फोर्थ कर सकते हैं। वेट, सिंगल करेक्ट में टाइम ना खराब करो। एक ऑप्शन आपके हाथ लग गया जो वो पूछ रहे हैं तो छोड़ दीजिए, बाकी बाकियों में क्यों टाइम खराब कर रहे हैं। सी पार्ट में करिएगा ना, टाइम लगाइएगा, उसमें तो सारे ऑप्शन चेक करने पड़ते हैं, यहाँ थोड़ा ना करेंगे, तो आराम से हो गया। फिर भी जिन बच्चों को डेप्थ में जाके पढ़ने की आदत है बेटा, इसी पीडीएफ के साथ सेकेंड ये थर्ड ऑप्शन और फोर्थ ऑप्शन आप एग्जामिन कर सकते हो। चलो नेक्स्ट, अगेन ना तड़कता भड़कता शानदार जानदार क्वेश्चन, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा। और ऐसे क्वेश्चन देख के अच्छे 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 बच्चों की आप समझ रहे हैं मैं क्या कहने की कोशिश करूँ, ठीक है। बहुत सिंप्लिसिटी के साथ हो जाएगा अगर आपको सेट थ्योरी के ऊपर मास्टरी है, रियल एनालिसिस पढ़ने की थोड़ी बहुत आदत है, तो ये इस तरह के क्वेश्चन छोड़े नहीं जाते, आराम से हो जाएगा। आइए ज़रा मैं पहले वाला करके दिखाता हूँ। Let A and B be two events in a discrete probability space with ये भी पॉजिटिव है और वो भी पॉजिटिव है, देन इसमें से क्या ट्रू है? This is zero implies that is zero. Examine हो जाएगा भाई, मैं कह रहा हूँ हो जाएगा। आइए ज़रा, बहुत आराम से हो जाएगा मेरे प्यारे प्यारे बेटा। अगर प्रोबेबिलिटी ए बाई बी का जीरो है, so this implies probability of A intersection B divide by P B is zero. Multiply कर दीजिए पी बी से दोनों तरफ, बिकॉज वो पॉजिटिव वैसे ही है। So this implies probability of A intersection B is equal to zero. हाँ जी, multiply by one by P A, one by P A से मल्टीप्लाई कर दीजिए। So probability of A intersection B divide by P A, P A will be zero. This implies what is this? This is probability of B by A. भाई इससे ज़्यादा मतलब ये तो बड़ा मजबूती के साथ काम करना हुआ। पिछला क्वेश्चन भी ऐसा ही था, ये भी ऐसा है, कमाल है। इसको प्रूफ डिस्प्रूव बड़े आराम से कर सकते हैं बच्चा। तो बेटे ये तो ट्रू हो गया। अब इसी के साथ क्या इसी के जैसे हम अगला पार्ट भी कर सकते हैं, सेकंड पार्ट। वो क्या कह रहा है, इस बार वन ले लो, देखते हैं, ट्राई करके देखते हैं। हाँ जी, अगर probability of A by B one है मेरे बेटा, तो ये वन है, ये वन है, तो ये वाला जो स्टेप आएगा वो ये आएगा, probability of A intersection B बन जाएगा पी बी, पी बी। और अगर आपको इसको वन दिखाना है तो आपको दिखाना है probability of A intersection B should be equal to P A. भाई पी बी से पी ए तो नहीं आएगा ना, कोई पी ए पी बी बराबर थोड़ा ना दिए हुए, तो यहाँ से आप ये नहीं कह सकते कि probability of A intersection B जो है वो पी ए के बराबर है, so that probability of A intersection B by P A this will become one. नहीं, नहीं बोल सकते, ये चीज़ नहीं बोल सकते। तो दूसरे वाला तो वैसे भी गया, गलत है। तो ऐसे जस्टिफाई कर सकते हैं। नहीं नहीं, बाकी नहीं छोड़ रहा हूँ मैं, सारा कराऊंगा। पहला हो गया, दूसरा हो गया, अब थर्ड एंड फोर्थ के बारे में बात करते हैं। बहुत सिंपल है भाई। और जो बच्चे ये इस तरह के क्वेश्चन देख के छोड़ के आए हैं, पॉलिश के साथ साथ थोड़ी डांट की भी ज़रूरत है आप लोगों को। इतने सिंपल क्वेश्चन को छोड़े जाते हैं, हम्म? क्या Statistics पढ़ रहे हैं, अपने आप से पूछिए। आप तो अपने साथ गलत कर रहे हैं, ठीक से नहीं काम करते। तीसरा एंड चौथा, हाँ जी, थर्ड पार्ट।
अगर probability of A by B मेरे बेटा ये ग्रेटर है पी ए से, पी ए से ग्रेटर है ना, हाँ जी, तो दिस इम्प्लाइज, लॉजिक देखिएगा कैसे जीतता है लॉजिक, मैथमेटिशियन का, स्टैटिस्टिशियन का logic, divide by P B is greter than P A, cross multiply कर दीजिए, दोनों पॉजिटिव है, साइन नहीं चेंज होगा, इसको इधर ले आओ उसको उधर ले जाओ, साइन नहीं चेंज होगा, सब पॉजिटिव है। So probability of A intersection B divide by P A, P A is greter than P B. अब बताइए ना, ये तो आपके सामने हथौड़ा चला दिया, इसको तो कोई हटा ही नहीं सकता इस लॉजिक को, कमाल है। बोलो भाई, इससे ज़्यादा क्या लॉजिकल लोगे आप? तो probability of A by B अगर ग्रेटर देन पी है तो logically you can prove probability of B by A greater than P B. उन लोगों को ज़रूर शर्म आनी चाहिए जो ये चार स्टेप्स भी ना लिख पाए। ओके, नेक्स्ट थिंग, थर्ड हो गया, इसी तरीके से फोर्थ वाला देख लेते हैं भाई। इस बार probability of A by B P B से बड़ा बड़ा कह रहे हैं, क्या पता ये भी लॉजिकली आ जाए। आओ लास्ट पार्ट, हाँ जी, probability of A by B, probability of A by B greater है पी बी से, तो बेटा this implies probability of A intersection B divide by P B is greater than P B. तो यहाँ से तो कुछ मल्टीप्लाई शल्टीप्लाई होके कुछ मिल नहीं रहा, तो probability of A intersection B is greater than P A P B का होल स्क्वायर। आपको चाहिए क्या, अगर आप रिक्वायरमेंट देख पा रहे हैं तो बेटा इसके लिए तो आपको ये चाहिए, probability of A intersection B divide by P A, this should be P A greater than P A, यानी ये पूरा क्वांटिटी अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे आप तो ये इसके स्क्वायर से बड़ा होना चाहिए। कोई जादू मंत्र तो चल नहीं रहा, लॉजिक है बेटा। ये क्वांटिटी अगर पी बी के होल स्क्वायर से बड़ा है तो ये क्वांटिटी पी ए के होल स्क्वायर से भी बड़ा, हमें क्या पता, हमें क्या पता, कुछ तो इन्फॉर्मेशन दिया नहीं उस बारे में, तो ऑब्वियसली चौथा करेक्ट नहीं है भैया, करेक्ट होता तो आ नहीं जाता, प्रूव नहीं हो जाता। हटाओ लॉजिक आपके सामने स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग, बिल्कुल स्ट्रॉन्ग हो जाइए अभी लॉजिक के साथ, मैथ्स के और स्टैट्स के बच्चे हैं आप। चलिए ये 4.75 में क्वेश्चन आया था मार्क्स का, और ये फ्री के मार्क्स हैं, बहुत अच्छा, बहुत ज़बरदस्त। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें, उसमें भी मैं प्रॉप के क्वेश्चन डिस्कस करूँगा, याद रखिएगा। आइए group theory, if G is a group of order 244 then this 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 this. भाई ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। अब जो, अ, बच्चों ने बोला है, हमारे साथ जो डिस्कस किया है, उसमें कुछ लूप होल्स आए हैं, मतलब कुछ चीज़ें बच्चों की गलत हो गई हैं, तो ज़रा मैं वो चीज़ क्लियर कर दूँ। आओ ज़रा, if G is a group of order 244 then G has a unique sub group of order 27। देखिए क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि बच्चे को लग रहा है 27 ऑर्डर का सब ग्रुप होगा, लेकिन ये कह रहे हैं कि 27 ऑर्डर के दो अलग-अलग सब ग्रुप नहीं होने चाहिए। अरे पहले ये तो देख लीजिए कि 27 ऑर्डर का सब ग्रुप एग्जिस्ट करेगा या नहीं करेगा, यूनिकनेस तो बात की बात है। What is Lagrange's theorem? If H is a sub group of G then order of H divides order of G, यानी सब ग्रुप का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता हुआ होना चाहिए। 27 तो 244 को डिवाइड ही नहीं करता। देखो बच्चों की तरह करके दिखाते हैं। हाँ जी, आप मजाक भी ले, मजाक में भी ले सकते हैं। आप बताइए ना क्या आएगा।
वो डिवाइड ही नहीं करेगा कभी। फिर तो पहले वाला वो आपको बेवकूफ़ बनाने के लिए दिया, आप टाइम खराब कर रहे हैं। तो ए ऑप्शन में, यस ए ऑप्शन में बेटा ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन ही है ना, हाँ जी, twenty seven does not divide two forty four, this implies there exist no subgroup of order twenty seven. पहले तो गलत हो गया, दूसरे पे आइए। If G is a group of order sixteen ninety four then G has a unique subgroup. अब बच्चों की आदत होती है, आप भी बच्चे, हम भी बच्चे ही हैं, स्टूडेंट्स की आदत होती है कि पहले दस क्वेश्चन जैसे हुए ग्यारहवां भी वैसे ही होगा, या पहला पार्ट जैसे हुआ सेकंड पार्ट भी वैसे ही होगा। पहले पार्ट में आपको बता दिया कि डिवाइड नहीं कर रहा तो सब ग्रुप नहीं है, चलो यहाँ पहले डिवाइड वाला देखते हैं, अरे यहाँ तो डिवाइड कर गया, कमाल हो गया भाई। देखो देखो कोई बात नहीं, ठीक है, ये फोर लो, अरे ये तो डिवाइड कर गया, ठीक है ना, हाँ ठीक है। तो दि-, खाली डिवाइड करने से थोड़ा ना सब ग्रुप बन जाएगा यार। Again you are confusing, again where is your concept. हाँ जी, ये पक्का है कि one twenty one, one six nine four यानी ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड कर रहा है, but that does not mean कि वन ट्वेंटी वन ऑर्डर का सब ग्रुप होगा। ये कैसी बात कर रहे हैं सर? बेटा आप भूल गए क्या, converse of Lagrange theorem in general true ही नहीं होता। हाँ जी, जैसे ए फोर में ट्रू नहीं होता है, ए फाइव में ट्रू नहीं होता है, ए सिक्स में नहीं होता है। मैं ज़्यादा दूर नहीं जाऊँगा, ए फोर पकड़ते हैं, ए फोर ऑल्टरनेटिंग ग्रुप वाला, इवन परम्यूटेशन वाला। बेटा उसमें six order of A four को डिवाइड कर रहा है, but A four does not contain a subgroup of order six. बिल्कुल सही सुना। अब इधर आइए जरा, ये one twenty one order of G को डिवाइड करना कर रहा है, that does not mean कि जी के पास एक सौ इक्कीस ऑर्डर का सब ग्रुप हो गई होगा। बिल्कुल कोई ज़रूरी नहीं है, कोई ज़रूरी बात नहीं है। समझ में आ गया? तो ये यूनिकनेस बात की बात है, पहले एग्जिस्टेंस इज इन क्वेश्चन। हाँ जी, ये भी गलत है और ये भी बकवास है। ऐसे ही बिल्कुल यही चीज़ ना, एक उन्होंने नेट वालों ने एक ऑर्थोनॉर्मल, ऑर्थोगोनल, अ, बेसिस बना के क्वेश्चन दिया, मैंने देखा था, तो वो भी मैं नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करूँगा, उसमें भी गलती है। खैर इसमें गलती नहीं बोलेंगे, इसमें आपने गलती की है, नेट वालों की तरफ से गलती नहीं है, ये तुम्हारी गलती है अगर मार्क कराए। Next thing, because Lagrange theorem in general true थोड़ा ना होता है, कोई साइक्लिक या अबिलियन ग्रुप थोड़ा ना बोला उसने कि ट्रू हो जाएगा। हटाओ, थर्ड पे आओ। There exist, अरे यार ये तो बड़े लिबरल, लिबरल है, ये कह रहे हैं कम से कम एक ऐसा ग्रुप, अ, ऑर्डर वन फिफ्टी फोर का एग्जिस्ट करेगा जिसके पास यूनिक सब ग्रुप है। देखिए देखिए पहले क्वेश्चन समझिए, नेचर समझिए क्वेश्चन का। वो सिंपली कह रहे हैं जितना आपने ग्रुप थ्योरी पढ़ा है, कोई एक ग्रुप उठा लो वन फिफ्टी फोर ऑर्डर का, क्या उसके पास ऐसा कंडीशन, बस यही कह रहे हैं। ये नहीं बोल रहे हैं कि every group of order one fifty four follows this, नहीं, At least one group of order 154 follows this. अरे भैया कोई भी साइक्लिक ग्रुप उठाओ ना, फाइनाइट ऑर्डर, जेड एन उठा लीजिए, Z N, yes Z N cyclic होता है with the property finite cyclic है कि अगर डी उसके ऑर्डर को डिवाइड करेगा तो it, it contains a unique sub group order D. मतलब जेड एन के पास एक ऑर्डर का एक ही सब ग्रुप होता है, आपको पता है, आपको पता है। तो बेटा लो ना, थर्ड वाला पार्ट तो ट्रू हो जाएगा, सी वाला पार्ट, यस जी ले लीजिए जेड वन फिफ्टी फोर। अब भाई Z one fifty four cyclic है, फाइनाइट साइक्लिक है, तो it contains 5 minutes, it contains a unique subgroup of each order which, which divides 154। अच्छा वो डिवीजन वाला तो रह गया, डिवाइड करेगा नहीं करेगा? 7 डिवाइड्स 154 है या नहीं है? हाँ ये तो कर रहा है, बिल्कुल कर रहा है, कमाल हो गया भाई। तो there exist G equal to Z one fifty four which contains, yes, which has exactly one subgroup of order 7। तो ये ट्रू हो गया ना बेटा, ये जिसने अच्छे से पढ़ा है वो तो कर लेगा क्वेश्चन। प्रॉब स्टैट्स के क्वेश्चंस भी ऐसे ही थे, रियल के क्वेश्चंस भी ऐसे ही हैं, आसान आया है पेपर इस बार। चौथे पे आइए, there is a again liberal है तो बड़े, तो बड़े दयालु हैं भाई। There exist a group of order 121 which has two subgroups of order 11। Please please please, ये 11 है तो ये 11 का स्क्वायर है, 11 प्राइम नंबर होता है। There exist at most two groups of order P Q where P and Q are primes, आपको पता है ना। और पी स्क्वायर अगर है वेयर पी इज प्राइम तो उसके तो दो ही ग्रुप्स होते हैं बेटा, एक तो जेड पी स्क्वायर और दूसरा Z P E D P Z P, that you know, that you know. तो दो ही आपके पास पॉसिबिलिटी है 121 ऑर्डर के लिए। मैं लास्ट वाला पार्ट भी लिख ही देता हूँ। हाँ जी, डी पार्ट जी ले लीजिए ना, या तो जेड वन ट्वेंटी वन लेना था या फिर Z eleven E D P Z eleven लेना था। 121 ऑर्डर का कोई और ग्रुप नहीं मिलेगा। ये साइक्लिक है, जैसे कि अभी आपने पार्ट पढ़ा बेटा, इसके पास तो 11 ऑर्डर का एक यूनिक सब ग्रुप होगा, लेकिन यहाँ तो एग्जिस्ट कर ही जाएगा ना, आप समझ गए। So let me choose G to be Z eleven E D P Z eleven. ध्यान दीजिए, हाँ जी, इसके कौन कौन से दो 11 ऑर्डर के सब ग्रुप्स हैं? अरे भाई इसका 11 ऑर्डर है, वहाँ से आइडेंटिटी ले लो, इसका 11 है, यहाँ से आइडेंटिटी ले लीजिए। ये पहला सब ग्रुप ले लीजिए H equal to Z eleven E D P identity यानी 0। दूसरा ले लीजिए K equal to 0 E D P Z eleven. हाँ जी, आप एग्री करते हैं ये दोनों इनके सब ग्रुप है, बिल्कुल। इसका ऑर्डर 11, उसका ऑर्डर भी 11, हो गई बल्ले बल्ले, कमाल हो गया भाई, सच में कमाल हो गया, कितना अच्छा क्वेश्चन आया है। बच्चों ने इसमें गलती कर दी, लेकिन ये राइट कर दिया कुछ लोगों ने, वो दो उन्होंने किया और गड़बड़ कर दिया, एच के लेके कर रहे थे, गड़बड़ कर दिया उन्होंने, कोई बात नहीं, बट बहुत अच्छा क्वेश्चन था। तो first is false, second is false, third is true, fourth is true. Next हाँ जी, लास्ट क्वेश्चन आज के लिए, आइए। Let G be a group of order 2023। जिन बच्चों ने पेपर दिया है उनको पता है बेटा, एक ये नंबर है 2023, ग्रुप में भी 2023 नंबर का क्वेश्चन दिया है, और रियल एनालिसिस में भी उन्होंने 2023 करके एक पॉलिनोमियल दिया था, उसके रूट्स पूछे थे, पूछे थे, उसका कांस्टेंट टर्म 2023 था। हाँ जी, तो आइए ज़रा ये करते हैं। If G is a group of order 2023, then which of the following are true? G is abelian, G is cyclic, G is simple, G is non-simple. क्या क्लासिक क्वेश्चन है, मतलब 2024 का एग्जाम देंगे तो 24 नंबर भी दे सकता है, 2024, 2025 का देंगे बहुत अच्छे। अब इसको एग्जामिन कैसे करें, जिस साल में हम जी रहे हैं क्या वो एक प्राइम नंबर है? प्राइम कहाँ से आ गया सर? बेटा आप सबको पता है, आप सबको पता है every group of prime order is cyclic. Yes, अगर 2023 एक प्राइम नंबर है तो फिर तो मज़ा ही आ जाएगा, फिर तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो पहले इसका प्राइमेलिटी देख लेते हैं। यस, 1 से डिवाइड, 2 से, 3 से, 4 से, 5, 5 नहीं होगा, 6 भी नहीं होगा, 6 भी इवन है, 7, देखो 7 से तो हो जाएगा लग रहा है, सॉरी लो भाई कमाल हो गया, 17 square. Okay, so order of G is 2023 and 2023 can be written as 7 into 17 square. जिन स्टूडेंट्स ने, जिन स्टूडेंट्स ने साइलो थ्योरम्स पढ़ा है, साइलो पैकेज, वहाँ तक तो आप लोग पढ़ते नहीं ना, सब हर चीज़ में कोरोना को दोष दे देंगे, ऐसा नहीं होता है बेटा। ये शक्ल ही बता रही है कि अब आगे का क्वेश्चन तो साइलो से होना है। अच्छा जस्ट वेट, अब ये पक्का रहा कि ये एक प्राइम नंबर नहीं है, तो मैं साइक्लिक को मतलब गारंटी से नहीं ले सकता। साइक्लिक तो छोड़िए, मैं अबिलियन का भी कुछ नहीं कर सकता। तो अब मैं सारी चीज़ें आपको एग्जामिन करके दिखाता हूँ। 7 प्राइम नंबर है, 17 प्राइम नंबर है, साइलो पी साइलो सब ग्रुप में डील करते हैं। पहले 7 से ही, यस, वो जो 7 साइलो सब ग्रुप आप लेके चलेंगे, 7 साइलो सब ग्रुप, 7 एस एस जी, बेटा इसका ऑर्डर होता है सेवन के प्लस वन और सेवन के, सॉरी, 7 साइलो सब ग्रुप का ऑर्डर 7 होगा, जो नंबर यहाँ दिख रहा है, और total number of 7 Sylow sub groups, yes, total number of 7 S S Gs, seven K plus one, where K should be a whole number, और ये बेटा ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगा, ये भी आपको पता है। That means seven K plus one divide करेगा seven into seventeen square, but seven K plus one can never divide seven, seven को तो डिवाइड नहीं कर सकता भाई, मैंने तो ऐसे ही पढ़ाया है बरसों बरस, हाँ जी 21 साल से पढ़ा रहा हूँ, ऐसे ही पढ़ाया है हमेशा। आइए ज़रा यहाँ, तो सेवन के प्लस वन सेवन को नहीं डिवाइड कर सकता तो साथ वाले को करेगा फिर सेवनटीन स्क्वायर, यानी सेवन के प्लस वन या तो 1 होगा बेटा, या फिर सेवन के प्लस वन सेवनटीन होगा, या फिर सेवन के प्लस वन कितना होगा, सेवनटीन का square, that is 289। यहाँ से आपका टोटल आ गया, मतलब के आ गया 0, that is a possibility. यहाँ से के आएगा मेरे बेटा seventeen minus sixteen by seven, वो तो होल नंबर नहीं है, होल नंबर नहीं, और यहाँ से भी कुछ गड़बड़ आएगा, तो ये आएगा two eighty eight by seven, ये भी नहीं चलेगा। तो ये, ये वाला ऑप्शन सत्रह भी नहीं हो सकता, टोटल टू एटी नाइन भी नहीं हो सकता, तो टोटल तो वन ही। ओहो कमाल हो गया जी, जिन्होंने साइलो पढ़ा है, अगेन मैं बार बार कह रहा हूँ, yes. So therefore there exist a unique, unique seven Sylow subgroup in G. मेरे प्यारे प्यारे बेटा, साइलो सब ग्रुप अगर यूनिक होता है तो क्या हो जाता है? Normal, normal. So that is, इसको एच बुला रहा हूं मैं, सेवन साइलो सब ग्रुप को मैं एच बुला रहा हूं, एच बुला रहा हूं। That is this seven S S G is normal. अच्छा जी, अब जरा देखिए, एच जी में नॉर्मल है और ऑर्डर ऑफ एच कितना है मेरे प्यारे प्यारे बेटा? ऑर्डर ऑफ एच तो सेवन है, सेवन साइलो है, सेवन ऑर्डर है। तो बेटा सात ऑर्डर का नॉर्मल सब ग्रुप आपने निकाल दिया, ना तो वो ग्रुप के बराबर है और ना ही आइडेंटिटी के बराबर है। सिंपल ग्रुप क्या होता है? Yes, a group G simple if it contains only two normal subgroups. कौन कौन से? एक तो जी और दूसरा आइडेंटिटी। तो ये जो नॉर्मल सब ग्रुप बना, ना तो ये जी के बराबर है और ना ही आइडेंटिटी के बराबर है। आ गया मजा? So this is different from G and different from E. लीजिए, ये तो सिंप्लिसिटी को खराब कर गया, तो नॉन सिंपल, धन्यवाद। तो G is non simple and G simple गलत है। वेट वेट वेट, चीज़ें अभी और भी हैं, खाली यही नहीं कि बस वही होगा। अभी पहले दो कुछ तो निकालना पड़ेगा भाई, अबीलियन है या नहीं है, साइक्लिक है या नहीं है, because ये पार्ट सी का क्वेश्चन है। अगर ये पार्ट बी का क्वेश्चन होता, सिंगल करेक्ट करके आप चलते बने, चलते बनते, बट अब आपको एग्जामिन करना पड़ेगा। आप कैसे एग्जामिन करें सर? अभी कराएंगे भाई, अभी सब कराएंगे, don't worry. जो काम आपने सेवन के साथ किया, सेवन वाला तो एक यूनिक आ गया बेटा, ध्यान से देखिएगा, ये यूनिक है and let it be H, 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 H बोल दिया उसको। अब सत्रह वाला देखो जरा, सेवनटीन एस एस जी की बात कर रहे हैं हम, सेवनटीन, अभी सेवन का किया था, अब सेवनटीन पी साइलो सब ग्रुप की बात करेंगे। अच्छा आर्गुमेंट है ना, बिना पढ़े नहीं आएगा, बरसों की मेहनत का कमाल है। आप भी ऐसे बन सकते हैं, आ जाइए, आपको बना के ही छोड़ेंगे ऐसा। We are on a mission, बात समझ में आ रही है, पढ़ाने का तरीका ठीक लग रहा है तो आ जाओ। अब बात करेंगे सेवनटीन साइलो सब ग्रुप के बारे में। हाँ जी, सेवनटीन साइलो का जो ऑर्डर होगा वो सेवनटीन नहीं होगा, वो सेवनटीन का स्क्वायर होगा। जो प्राइम का स्क्वायर, ये प्राइम का पावर यहाँ चमकता है ना, वही होता है पी साइलो का ऑर्डर, ठीक है। एंड टोटल सेवनटीन साइलो मेरे बेटा, total seventeen Sylow is seventeen K plus one. और बेटा ये तो ऑर्डर ऑफ जी को डिवाइड करेगा, ऑर्डर ऑफ जी पहले की तरह सेवन इंटू सेवनटीन का स्क्वायर है, बट सेवनटीन के प्लस वन तो सेवनटीन के स्क्वायर को डिवाइड ही नहीं कर सकता, तो दूसरे वाले को डिवाइड करेगा। पढ़ने का तरीका यही है, ठीक है।
That means seventeen K plus one या तो वन होगा मेरे बेटा, या फिर सेवनटीन के प्लस वन सेवन होगा। अगर सेवनटीन के प्लस वन सेवन हो गया तो सेवनटीन के सिक्स हो जाएगा और के एक होल नंबर नहीं रहेगा, तो दिस इज नॉट अलाउड। तो ऑब्वियसली पहले वाले अलाउड है। अरे वाह भाई वाह, मज़ा आ गया ना। So therefore there exist a unique, unique 17 SSG. Let it be K, K. What is order of K मेरे बेटा? 17 का स्क्वायर। हाँ जी, बिकॉज यूनिक है तो K आपका नॉर्मल हो गया, नॉर्मल हो गया जी में। आप ज़रा ध्यान दीजिए इधर बेटा, सेवन एस एस जी भी यूनिक था और सेवनटीन एस एस जी भी यूनिक है। हम कर क्या रहे हैं, हम ये निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि ये अबेलियन और साइक्लिक में से क्या पक्का होगा और क्या नहीं होगा। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ ऑर्डर ऑफ एच आपका सेवन है, लेकिन जो ऑर्डर ऑफ के है वो सेवनटीन का स्क्वायर है। बहुत बढ़िया, अब ज़रा आगे आइए। हाँ जी, बिकॉज ये नॉर्मल है, एच नॉर्मल है, यूनिक था, प्रूव हो गया। के नॉर्मल है, यूनिक था, प्रूव हो गया। बेटा अगर एच सब ग्रुप है, के सब ग्रुप है, तो H K need not be a sub group, सही सुना आपने। But if H is normal sub group, K is normal sub group, फिर तो एच के सब ग्रुप हो जाएगा। मतलब अब एच के के साथ आपको आगे बढ़ना है। ऐसे ही करते हैं और क्या, बिल्कुल ऐसे ही करते हैं। अगर आपने साइलो थोड़ा सा भी सीरियस होकर पढ़ा है, हम नहीं छोड़ने वाले भाई, आओ आ जाओ, कहीं मिलेगा नहीं ऐसा, आ जाओ। देखो H is normal in G, K is normal in G. This implies HK is at least, at least a subgroup of G. Also, what is order of HK मेरे बेटा? Order of H multiplied with order of K divided by order of H intersection K. हाँ जी, ऑर्डर ऑफ एच आपने देख ही लिया, ये आपने देख ही लिया, डिवाइड बाय इनका इंटरसेक्शन का ऑर्डर वन आएगा। वन कैसे आएगा सर? अरे देख लीजिए भाई, काहे परेशान हो रहे इतना। एच इंटरसेक्शन के एच का भी सब ग्रुप है, एच इंटरसेक्शन के के का भी सब ग्रुप है। अगर आपने लैग्रांजेस थ्योरम पढ़ा है तो सब ग्रुप का ऑर्डर ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता हुआ होना चाहिए, यानी इसका ऑर्डर इसके ऑर्डर को सात को डिवाइड करेगा, इसका ऑर्डर इसके ऑर्डर को सत्रह के स्क्वायर को डिवाइड करेगा। ऐसा नंबर बताइए जो सेवन और टू एटी नाइन दोनों को डिवाइड करता है। इन दोनों को कौन वन ही डिवाइड करेगा भैया, समझ गए ना आराम से। अरे ये तो ऑर्डर ऑफ जी आ गया। Just wait for a second. Yes, ये एक सब ग्रुप है और इस सब ग्रुप का ऑर्डर जी के ऑर्डर के बराबर है, तो ये सब ग्रुप तो जी बन गया। हाँ जी, दैट इज, अरे आओ भैया आओ, देखो कैसे होता है काम। H K is G, also, also order of H intersection K one है, यानी H intersection K is identity. जिन बच्चों ने E D P I D P पढ़ा है, नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा तो आइए, काहे अपनी लाइफ खराब कर रहे हैं इधर उधर, यहाँ वहाँ मत करो लाइफ खराब, इधर आओ, देखो ज़रा रियलिटी में कैसे कराया जाता है सब कुछ, आप, आप भी ऐसे बन जाएंगे। ये तो आईडीपी के लक्षण है। तो जी बिकम्स आईडीपी।
of H N K. हाँ जी, ज़रा साथ आइए। E D P I D P isomorphic होते हैं अगर नॉर्मल सब ग्रुप है तो। तो G is equal to H cross K, और यही ये बन जाएगा isomorphic to H E D P K. मतलब आप E D P I D P में से कुछ भी लिख सकते हैं। Just wait for a second. Sir यहाँ तक आपने करा दिया, क्या फ़ायदा हुआ? अरे बता रहे हैं भाई, काहे परेशान हो रहे हैं, आइए तो सही, अभी सब कराएंगे आप, बहुत ध्यान से सुनिए, लास्ट पार्ट है बेटा। Every group of prime order is cyclic, okay. तो एच का ऑर्डर सात है, सब ग्रुप ही सही, बट अपने आप में तो ग्रुप का काम कर रहा है। एच का ऑर्डर सेवन है, सेवन प्राइम है, तो एच पक्का साइक्लिक होगा, ठीक है, हो गया। अब सुनना जरा ध्यान से, ये वाला पार्ट साइक्लिक है। व्हाट अबाउट के? के का ऑर्डर अगर सत्रह होता तो मजा आ जाता, but this is not seventeen, this is seventeen square. There is a result which says every group of order P square is abelian. Cyclic होना जरूरी नहीं है, P square where P is prime, every group of order P square, यानी सत्रह स्क्वायर ऑर्डर का जो ग्रुप होगा वो अबिलियन होगा बेटा, साइक्लिक की गारंटी नहीं है। अब आप बताइए ना, आंसू आ रहे हैं? हम्म, देखो ये साइक्लिक है, बट ये this need not be cyclic, तो इनके ईडीपी को आप साइक्लिक कंक्लूड नहीं कर सकते, छोड़ दीजिए, नहीं कर सकते। बट ये अबिलियन है और ये साइक्लिक होने की वजह से अबिलियन तो है ही मेरे बेटा। अब ये तो बच्चा बच्चा जानता है कि अगर ईडीपी के कंपोनेंट्स, इंडिविजुअल कंपोनेंट्स अबिलियन है, तो जो रिजल्ट आएगा ईडीपी का वो भी अबिलियन होगा। हो गया प्रूव। अब ज़रा ऐसे ऐसे कर दो, देखो कितनी मज़ेदार चीज़ मज़ेदार तरीके से आपको कराई गई। तो पहले वाला भी करेक्ट है, दूसरे वाला साइक्लिक होने की गारंटी नहीं है, हो सकता है मे बी हो जाए, बट गारंटी नहीं है। जब गारंटी नहीं है तो हम राइट तो मार्क नहीं करेंगे। देख लीजिए, मज़ा आ गया होगा इसमें तो आपको। तो भाई मैंने बड़ी मेहनत से ये पांच क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। आज थर्ड पार्ट है नेट के क्वेश्चंस का, अभी दो तीन पार्ट्स और आएंगे। और बेटा अगर आपको अच्छा लग रहा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल। और अगर सच में अच्छा लग रहा है आपको, देखो भाई ऑनलाइन स्टडी का ज़माना है, अब कोचिंग सेंटर्स भी खुल गए हैं, ऑफलाइन भी चल रहा है। तो बच्चे ऑनलाइन में सबने सबको देख लिया है, मैं किसी के बारे में कमेंट नहीं कर रहा हूँ, बट अगर आपका काम नहीं हो रहा है तो हम आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। आई रिक्वेस्ट यू प्लीज़ हमारे पास भी आके ट्राई कीजिए, आप रिग्रेट नहीं करेंगे, कभी भी लाइफ में रिग्रेट नहीं करोगे। पीछे मुड़ के देखोगे, कहेंगे सबसे अच्छा डिसीजन था हमारे लाइफ का। मैं विश्वास दिला रहा हूँ आपको। चलिए, thank you very much, thank you.